Hello guys, welcome to my channel. आज हम यहाँ पे लास्ट यूनिट Ecology के यहाँ पे टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। तो आज हमारे यहाँ पे टेन टेन सीरीज का एंड है। तो हमारा आज यहाँ पे लास्ट यूनिट है Ecology. यहाँ पे मिस्टेक से बायोटेक्नोलॉजी हो गया, पर ये हमारा लास्ट यूनिट है Ecology. इसके हम टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। Question number one, natality refers to. तो option A death rate, option B birth rate, option C number of individual entering in habitat, option D number of individual living in habitat. यहाँ पे ऑप्शन बी राइट है, नेटलिटी जो है बर्थ रेट को रिफर्स करती है, तो ऑप्शन बी राइट हो गया। डेथ रेट को हम मॉर्टेलिटी के नाम से जानते हैं। जो नंबर ऑफ इंडिविजुअल होते हैं जो हैबिटेट में एंटर करते हैं उसे आई माइग्रेशन के नाम से जानते हैं, और जो नंबर ऑफ इंडिविजुअल जो हैबिटेट को लीव करते हैं उन्हें ई माइग्रेशन कहा जाता है। तो आई माइग्रेशन ई माइग्रेशन में आप इस पर अच्छे से ध्यान रखिएगा ताकि मिस्टेक ना हो। यहाँ पे ऑप्शन बी राइट है, birth rate. Question number two, mycorrhiza are the example of. तो option A fungistasis, option B amensalism, option C antibiosis and option D mutualism. तो गाइस क्वेश्चन नंबर टू में यहाँ पे ऑप्शन आपका डी राइट है, म्यूचुअलिज्म। जो माइक्रोराइजा होता है एग्जाम्पल होता है म्यूचुअलिज्म को। सारे ऑप्शन आप अच्छे से पढ़िएगा, उसके बाद से आप यहाँ पे राइट आंसर पे टिक करिएगा। तो आप देखिए इस पे फंजासिस दिया है, एमेंसलिज्म दिया है, एंटीबायोसिस दिया है, लास्ट में दिया है म्यूचुअलिज्म। तो आप जब भी क्वेश्चन सॉल्व किया करें सारे ऑप्शन को पढ़ के उसके बाद सॉल्व करिए ताकि आपसे सिली मिस्टेक कम हो। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो गया म्यूचुअलिज्म, यानी कि option D. Question number three, large woody veins are more commonly found in. तो इस क्वेश्चन में पूछा है कि लार्ज वेल जो वुडी वेन्स है वो किसमें पाए जाएँगे। तो option A alpine forest, option B temperate forest, option C mangroves and option D tropical rain forest. तो गाइस यहाँ पे हमारा राइट आंसर ऑप्शन डी है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। जो लार्ज वुडी वेन्स होते हैं वो मोर कॉमनली पाए जाते हैं, यानी कॉमनली ये पाए जाते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। तो ऑप्शन आपका डी राइट हो गया। ये क्वेश्चन कॉमन है, पी वाई क्यूज में क्वेश्चन आपको दिया है, आप यहाँ पे पी वाई क्यू सॉल्व करिएगा आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। Question number four, a process which maintain constancy of internal body environment of organism despite varying external environment condition is called as. तो option A homeostasis, option B epistasis, option C heterosis and option D antibiosis. यहाँ पे ऑप्शन आपका ए राइट है, होमोस्टैसिस। जो प्रोसेस होती है जिसमें कंसिस्टेंसी इंटरनल बॉडी, इंटरनल बॉडी जो एनवायरनमेंट होता है उसको मेंटेन करके रखता है ऑर्गेनिज्म की और वेरी करने लगता है एक्सटर्नल एनवायरनमेंट कंडीशन में, तो इस प्रोसेस को कहा जाता है होमोस्टैसिस। तो ऑप्शन आपका ए राइट हो गया। सारे क्वेश्चन अच्छे से देखिएगा और थ्योरी पढ़ के करिएगा। Question number five, Keoladeo national park is situated at dash and famous for dash. तो आपको क्वेश्चन पूछा है कि जो केवलादेव नेशनल पार्क है वो कहाँ सिचुएटेड है और किसके लिए फेमस है। तो ऑप्शन ए गिर और गुजरात लायन के लिए फेमस है, या फिर राजस्थान टाइगर के लिए, ऑप्शन सी भरतपुर राजस्थान या Siberian caves, option D Hazaribagh Jharkhand tiger.
तो यहाँ पे ऑप्शन सी राइट है, भरतपुर राजस्थान सिबेरियन क्रेन्स के लिए फेमस है। यानी जो केवलादेव नेशनल पार्क है ये भरतपुर राजस्थान में सिचुएटेड है और फेमस है ये सिबेरियन क्रेन्स के लिए। क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, आप अच्छे से देख लीजिएगा, डायरेक्टली याद कर लीजिएगा। Question number six, which are the following type of age pyramid is reflected a stable growth population. इस क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसका जो पिरामिड है, पिरामिड का एज जो है रिफ्लेक्ट करता है स्टेबल ग्रोथ पॉपुलेशन के लिए। तो हमें यहाँ पे राइट आंसर चूज करके बताना है। चलिए ऑप्शन पढ़ लेते हैं। तो ऑप्शन ए दिया है triangular, option B bell shaped, option C urn shaped and option D both bell shaped and urn shaped. तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी है बेल शेप्ड। इस क्वेश्चन को डायरेक्टली याद कर लीजिए। Ecology यूनिट को आप थियोरेटिकल अच्छे से पढ़ना पड़ेगा तो आप क्वेश्चन अच्छे से कर सकते हैं। Question number seven, which of the following pyramid is generally inverted. इस क्वेश्चन पूछा है कि कौन सा पिरामिड हमें जनरली क्या होता है, इन्वर्टेड रहता है उसका शेप। तो हमें राइट आंसर चूज करके बताना है। तो चलिए ऑप्शन देखिए। ऑप्शन ए दिया है pyramid of non pyramid of biomass in grassland, option B pyramid of energy, option C pyramid of biomass in sea and option D pyramid of biomass in forest. तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी है pyramid of biomass in sea. इसका जो पिरामिड होता है ये जनरली इन्वर्टेड शेप का होता है। तो ऑप्शन आपका सी राइट हो गया, pyramid of biomass in sea. Question number eight, the term ecosystem was coined by. तो option A E Warming, option B E P Odum, option C A G Tansley and option D E Haeckel. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में पूछा है जो इकोसिस्टम टर्म है वो किसको किसने दिया था, किसने क्वाइन किया था। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन सी है ए जी टेंसले। ए जी टेंसले ने यहाँ पे इकोसिस्टम टर्म को क्वाइन किया था। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है पीवाईक्यूज में भी, टेस्ट वगैरह में भी क्वेश्चन आपको मिल जाता होगा। क्वेश्चन आसान भी है, बस आपको यहाँ पे डायरेक्टली जो है साइंटिस्ट का नाम याद करना है। तो ऑप्शन आपका सी राइट है, ए जी टेंसले ने इकोसिस्टम को क्वाइन किया था। Question number nine, red list contain data information on. तो ऑप्शन चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन ए दिया है all economically important plants, option B threatened species, option C marine vertebrates only. तो इस क्वेश्चन पूछा है जो रेड लिस्ट है वो कंटेन क्या करता है, डाटा या इन्फॉर्मेशन किसके बारे में। तो यहाँ पे ऑप्शन आपका बी राइट है, थ्रेटेंड स्पीसीज। जो रेड लिस्ट होते हैं वो जो हमारा थ्रेटेंड स्पीसीज है उसके बारे में इंफॉर्मेशन हमें देता है। तो ऑप्शन यहाँ पे बी राइट हो गया, थ्रेटेंड स्पीसीज। इस क्वेश्चन को भी आप यहाँ पे राइटली याद कर लीजिए, पर थ्योरी पढ़िए तभी आप यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करिएगा, आपको अच्छे से समझ आएगा। Question number ten, which of the following pair of gases is responsible for green house gases. तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सी गैसें हैं जो ग्रीन हाउस के लिए यहाँ पे इफेक्ट करती हैं, तो कौन सा यहाँ पे पेयर हमें यहाँ पे ऑप्शन में से बताना है। तो option A ozone and ammonia, option B oxygen and nitrogen, option C nitrogen and sulphur dioxide, option D carbon dioxide and methane. तो यहाँ पे जो है ऑप्शन आपका डी राइट है, कार्बन डाइऑक्साइड एंड मीथेन जो होती हैं ये गैसेस ग्रीन हाउस जो इफेक्ट होता है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं। तो यहाँ मैंने शॉर्ट में लिख दिया C O two and C H four, यानी कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैसेस रिस्पॉन्सिबल होते हैं ग्रीन हाउस गैसेस के इफेक्ट के लिए। तो ये था हमारे Ecology यूनिट के क्वेश्चन, और सारे यूनिट के क्वेश्चन मैंने अच्छे से करवा दिए हैं। कोई डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।